चलिए आज Maggi बनाते हैं। रेसिपी वही है, पुरानी रेसिपी है। Maggi बनाना सभी को आता है, दो मिनट में बनने वाली रेसिपी है, लेकिन बनाने का तरीका नया है। अगर आप एक ही तरीके से खाकर बोर हो गए तो एक बार मेरे तरीके से Maggi को बनाइएगा। मैंने इसमें सब्जियाँ यूज की है, Cabbage के साथ इसको बनाएंगे और स्वाद बिल्कुल डिफरेंट आता है। बहुत ही मज़ेदार रेसिपी है। हर एक नूडल्स में मसाले मिलते हैं, वो ट्रिप मैंने दिए हैं। चलिए बनाते हैं इस रेसिपी को और भी आसान तरीके से। Maggi में मैंने सिर्फ एक सब्ज़ी यूज किया, आप चाहें तो इसमें ढेर सारी सब्जियां डाल सकते हैं। आइए शुरू करते हैं बनाना। यहाँ पर मैंने दो प्याज लिया है, हम दो Maggi बना रहे हैं। जो Maggi का पाउच आता है ना, दो बना रहे हैं। तो दो प्याज, दो हरी मिर्च डालेंगे, मैंने यहाँ पर तीन रखा है। अदरक लहसुन आप चाहें तो इसमें डाल सकते हैं। और एक टमाटर लिया है और ये एक टुकड़ा पत्ता गोभी का लिया है। अब मैं आपको फटाफट से बना के दिखाती हूँ बिना किसी ताम झाम के। तो यहाँ पर पानी गर्म करेंगे। दो पैकेट Maggi बना रहे हैं तो उसमें तीन cup पानी डालेंगे। पानी थोड़ा ज़्यादा डालना है। पानी गर्म होगा उसमें ऐसे नूडल्स को डाल देंगे। नूडल्स डालने के बाद घड़ी देखते रहना, आपको सिर्फ दो मिनट पकाना है, नहीं तो ऐसे ही अगर आपको अंदाज़ है दो मिनट से ज़्यादा नहीं पकाना है। नूडल्स को ओवर कुक नहीं करना है। जैसे ही ऐसे झाग आने लगे, उबाल एक उबाल ही आना है बस। आपको फटाफट से Maggi से पानी को अलग कर देना है। तो आप या इसके ऊपर प्लेट रख के पानी निकाल दें या चाहे तो छन्नी से छान लें इसको। तो यहाँ पर मैंने पानी निकाल दिया है। अब इसको ठंडा होने के लिए साइड में रख देंगे। ये हमारा नूडल्स बन के तैयार है। मैं आपको फटाफट से पत्ता गोभी काट के दिखाती हूँ। आप चाहे तो ऐसे कट लगाकर इसको पतला पतले काट सकते हैं, लेकिन मैं आपको इजी वाला तरीका दिखाती हूँ। ऐसे बीच से एक कट लगाएंगे और इसके बाद इसको साइड से ऐसे काट लेंगे। देखिए मैं कैसे काट रही हूँ, ऐसे बड़े बड़े काट लेने हैं। और उसके बाद क्या करना है, इसको फिर से बीच से इस तरीके से कट लगाना है। अभी देखिए मैं कैसे काटना है, ऐसे कर देना है बस। ये पतला छोटे साइज़ का हो जाएगा, इससे ज़्यादा छोटा ज़्यादा मेहनत नहीं करना है। तो ये हमने पत्ता गोभी काट लिया, हमने प्याज टमाटर भी काट लिया है। चलिए फटाफट से बनाते हैं। पैन गरम करेंगे। पैन में दो से तीन चम्मच तेल डालेंगे। अगर आपका कढ़ाई नॉन स्टिकी नहीं है तो आप क्या करें, उसमें चार चम्मच तेल डाल दें। प्याज पकने में थोड़ा टाइम लगता है और उसमें तेल ज़्यादा लगता है, ये कम तेल में पक जाएगा। इस पैन में नॉन स्टिकी पैन है। अब इसमें कटा हुआ प्याज डालेंगे और प्याज को हाई फ्लेम पे पकाएंगे। प्याज को जब हम धीमी आंच पे पकाते हैं तो प्याज अपना पानी रिलीज कर देता है, जिससे प्याज को पकने में ज़्यादा टाइम लगता है। तो जब आप कोई चीज़ फ्राई कर ले रहे हैं उस टाइम में इसको बढ़ा कर रखें, प्याज जल्दी पकेगा। अब इसमें कटा हुआ पत्ता गोभी डालेंगे। आप चाहें तो कम भी डाल सकते हैं, यहाँ पर आप चाहें तो मटर वगैरह भी डाल सकते हैं। अच्छे से मिक्स करेंगे और यहाँ पर स्वाद अनुसार नमक डाल देंगे। बस एक चौथाई चम्मच नमक डालना है। Maggi में नमक पहले से होता है तो ज़्यादा नमक नहीं डालना है। मिर्ची डालेंगे, अपने स्वाद अनुसार मिर्ची डालें। ज़्यादा तीखा खाते हैं सभी मिर्ची डाल दें। मैंने यहाँ पर दो मिर्ची डाली है। अच्छे से इसको मिक्स करेंगे।
यहाँ पर मैं थोड़े थोड़े करके मसाले डाल रही हूँ, जो सूखे मसाले होते हैं, हल्दी पाउडर, मिर्ची पाउडर, धनिया पाउडर और ये जो Maggi टेस्ट मेकर है, दोनों डाल देंगे। दो बना रहे हैं तो दो पाउच है। कटा हुआ टमाटर डालेंगे और मसाले को चार से पाँच मिनट के लिए भून लेंगे। टमाटर को हमें चार पाँच मिनट के लिए धीमी आंच पे पका लेना है, पानी नहीं डालना है अभी। टमाटर को ऐसे ही भून लें, चलाते रहें लगातार, आँच को कम कर दें। मसाला जब भून जाए अच्छे से, पैन से अलग होने लगे, उसके बाद इसमें थोड़ा सा पानी डालेंगे। पानी हम इसलिए डालते हैं कि जब इसमें हम नूडल्स डालेंगे, नूडल्स में अच्छे से मिलेगा मसाला, इसलिए थोड़ा सा पानी डालेंगे, ज़्यादा पानी नहीं डालना है। पानी डालकर अच्छे से मिक्स करेंगे मसाले को पानी के साथ। देखिए मैं कैसे कर रही हूँ। इसके बाद इसमें हम नूडल्स डालेंगे। नूडल्स डाल के अच्छे से मिक्स करना है। Maggi बनाना बहुत ही आसान है। आपने बहुत सारे सब्जियों के साथ बनाया होगा Maggi को अलग अलग स्वाद में, लेकिन एक बार आप पत्ता गोभी के साथ Maggi को बनाएगा, सिर्फ पत्ता गोभी डालेगा और सब्जियाँ नहीं डालनी है। बहुत ही आसान रेसिपी है और बहुत ही अलग सा स्वाद आता है। और मैंने जिस तरीके से बनाया है इस तरीके से मसाले को अगर आप मिक्स करेंगे, उसके बाद थोड़ा सा पानी डाल के इसको नूडल्स में मिलाएंगे तो मसाले है और नूडल्स में अच्छे से मिलेंगे। नूडल्स के हर एक नूडल्स में मसाला मिक्स होगा। तो ये मेरा तरीका है बनाने का। अगर आपको टिप्स पसंद है तो वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा और इस तरीके से एक बार Maggi बना के ज़रूर खाइएगा। Maggi बनाना बिल्कुल बच्चों का खेल है, लेकिन इस Maggi को बनाने में आपको ध्यान ही रखना है कि जब आप नूडल्स को उबालते हैं वहाँ पर आपको ओवर कुक नहीं करना है। अगर Maggi को ज़्यादा नूडल्स को उबाल देंगे ओवर कुक हो जाएगा। जब इसे मिक्स करेंगे ना तो इस टाइम में जो आपका नूडल्स है वो बिल्कुल हलवा जैसे बन जाएगा। इसीलिए वहाँ पर हल्का सा ही उसको बॉयल करना है और पानी से तुरंत निकाल देना। अगर पानी में छोड़ देंगे तो उसमें भी नूडल्स ओवर कुक हो जाएगा, फिर हलवा जैसा Maggi बन जाएगा। तो बस ये बात का आपको ध्यान रखना है, आपका भी Maggi बिल्कुल परफेक्ट बनेगा। अच्छे से मिक्स करेंगे। अगर आपको धनिया का पत्ता पसंद है तो यहाँ पर धनिया का पत्ता भी इसमें डाल सकते हैं। मैंने सजावट के लिए थोड़ा सा डाला है। बस गैस को बंद कर दें। हमारी ये सुपर टेस्टी और बहुत ही सभी बच्चे बड़े सभी को पसंद आने वाले Maggi की रेसिपी बन के तैयार है, जिसको बनने में आपको पाँच से सात मिनट लगेगा, इससे ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा। बस मसाला भूनने में टाइम लगता है, बाकी कोई टाइम नहीं लगता है। अगर आपको मेरा बनाने का तरीका पसंद आता है, वीडियो पसंद आती है तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें। चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। हमें एक कमेंट ज़रूर करें कि आपकी Maggi कैसी बनी थी।